आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी पास्ता की ऐसी रेसिपी जो बच्चे हों या बड़े, सभी को बहुत पसंद आती है। ये क्रीमी और चीज़ी पास्ता इतना टेस्टी लगता है कि आप इसे बार बार बनाएँगे। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले पास्ता को बॉईल करेंगे तो इसमें हम थोड़ा सा तेल डाल देते हैं। मैंने ऑलिव ऑयल डाला है और साथ ही में डाल देते हैं हल्का सा नमक। नमक डालने से जो पास्ता है जल्दी भी सॉफ्ट हो जाता है और जो नमक है वो अच्छे से ब्लेंड हो जाता है पास्ता में। जब हम बॉईल करते समय पास्ता में नमक डाल देते हैं। मेरे पास ये ये वाले शेप का पास्ता है। आप जो पास्ता ले रहे हैं या मैक्रोनी ले रहे हैं, आप वो ले सकते हैं। तो पास्ता हमने अच्छे से बॉईल कर लिया है। आप देख सकते हैं पास्ता एकदम अच्छे से बॉईल है, साइज़ में भी बड़ा हो जाता है ये। पास्ता का सारा पानी निकाल के इसे छलनी में निकाल दें और हल्का सा आप पानी से इसे अच्छे से धो सकते हैं ताकि जो स्टीम बन रही है वो बंद हो जाए। इससे पास्ता जो है ओवर कुक नहीं होगा और उसके बाद हमने हल्का सा तेल डाल दिया इसमें और अच्छे से तेल को मिक्स कर दिया है। मैंने यहाँ पे ऑलिव ऑयल का ही इस्तेमाल किया है। इस तरह से आप पास्ता को तेल में अच्छे से कोट करके रख दें। उसके बाद हम सीधा पैन में डाल देते हैं थोड़ा सा ऑलिव ऑयल और साथ ही में बटर। बटर और तेल से दोनों का ही अच्छा फ्लेवर आता है। पास्ता में हमेशा ऑलिव ऑयल का ही इस्तेमाल होता है, इसलिए टेस्ट अच्छा आता है। तो तेल और बटर अच्छे से गर्म हो गया, उसके बाद यहाँ पे बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देते हैं। लहसुन से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इस whitepasta का। और इसी के साथ इसमें डाल देते हैं Maida. अब Maida ही मेन इंग्रेडिएंट है ये वाइट सॉस बनाने का, तो एक बड़ा चम्मच आपको Maida डाल देना है। लहसुन को और Maida को अच्छे से भून लें। आप लहसुन को बिल्कुल भी जलाएँ नहीं, आप देख सकते हैं बस हल्का सा ही लहसुन को कैरमलाइज़ किया, फिर हमने Maida डाला और उसके बाद अच्छे से इसे चला देते हैं। Maida का कलर भी आप देख सकते हैं कैसा पिंकिश हो गया है, इतना ही Maida को भी भूनना है। Maida भुनने के बाद हमें इसमें दूध डाल देना है। मैंने यहाँ पे एक कप दूध लिया है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। शुरू में थोड़ा डालें ताकि इसमें लम्स नहीं पड़े और इसे पहले मिक्स कर देंगे और बाकी का बचा हुआ दूध भी इस टाइम पे सारा डाल देंगे। ये क्रीमी पास्ता होता है, इसलिए हम यहाँ पे दूध, Maida इन सब का इस्तेमाल करते हैं। और ये वाइट सॉस हम बना रहे हैं बेसिकली जो इसी तरह से बनती है। तो आप देख सकते हैं Maida के अंदर दूध को हमने पूरी तरह से मिक्स कर दिया है और आपको छोटे-छोटे चंक्स दिखाई दे रहे होंगे, वो लहसुन के हैं। आप देख सकते हैं सॉस हमारी काफ़ी थिक हो गई है। इसके बाद हम क्या करते हैं, इसमें डाल देते हैं दूध। तो आप आधा कप दूध और डाल सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे चीज़ डाल देना है। आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे चीज़ स्लाइस ली है, तो दो चीज़ स्लाइस आप इस पर डाल दें। इससे बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। अगर आपको चीज़ पसंद है तो ज़रूर डालें। वैसे आप ये बिना चीज़ के भी बना सकते हैं। ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। चीज़ इसमें पूरी तरह से जब मिक्स हो जाए उसके बाद आपको यहाँ पे फ्लेवर डाल देने हैं। जैसे Chilli flakes डाल देंगे इसमें। आपको यहाँ पे घर के मसाले वगैरह नहीं डालने हैं, यही डालना है। Chilli flakes और Oregano डाल दें। ये वाइट सॉस पास्ता बन रहा है तो इन सब का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप ये सब इस्तेमाल करें। इसी के साथ हम डाल देते हैं काली मिर्च का पाउडर।
तो यहाँ पे एक चौथाई छोटा चम्मच Black pepper powder डाल दिया हमने और अच्छे से इन सबको मिक्स कर देंगे। हमें यहाँ पे नमक डालना है पर बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि हमने Butter लिया है, साथ में चीज़ डाला है, उनमें भी थोड़ा नमक होता है, तो आप थोड़ा सा नमक ही डालें इस टाइम पे। और नमक इसमें बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं डलता है, जिसको ज़रूरत होगी आप ऊपर से डाल सकते हैं। और आप देख सकते हैं वाइट सॉस हमारी रेडी हो चुकी है, सारे फ्लेवर भी हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। इसके बाद हम क्या करते हैं, ये जो सॉस है तैयार है, आप देख सकते हैं कितनी क्रीमी है और इसी तरह की सॉस चाहिए होती है हमें whitepasta बनाने के लिए। बस आपको अब इसमें पास्ता डाल देना है जो हमने बॉईल करके रखा हुआ है। पास्ता आपको ओवर बॉईल बिल्कुल नहीं करना है। आप देख सकते हैं पास्ता कितना खिला खिला है, इसी तरह का रखना है और इसे अच्छे से आपको मिक्स कर देना है। गैस को एकदम लो रखें इस टाइम पे। और आप देख सकते हैं पास्ता हमने अच्छे से मिक्स करा और पास्ता के अंदर ये जो सॉस है ना कितने अच्छे से लिपट गई है। गैस यहाँ पे एकदम मैंने बंद कर दी है और इसे थोड़ी देर के लिए ढक के रख दिया है, बस कुछ ही सेकंड के लिए। और कुछ सेकंड बाद आप इसे मिक्स करके देखें और हमारा ये जो वाइट सॉस पास्ता है बिल्कुल तैयार हो गया है। आप इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें। ये रेसिपी ऐसी है जो गर्मा गर्म खाई जाती है तभी टेस्टी लगती है। तो मैंने यहाँ पे डिश आउट कर लिया है इसे, आप देख सकते हैं। और इस पास्ता में मैंने कोई सब्ज़ी वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया है। बच्चे भी इसे बहुत शौक से इंजॉय करेंगे और ये बहुत ही प्लेन ही ऐसा बहुत अच्छा लगता है। आप इसमें चाहें तो कैप्सिकम वगैरह भी डाल सकते हैं। ऊपर से मैंने गार्निश कर दिया है Chilli flakes और Oregano. और अगर आपको पसंद है तो Black pepper भी डाल सकते हैं। और ये लीजिए हमारा वाइट सॉस पास्ता एकदम क्रीमी सा तैयार हो चुका है, जो खाने में बहुत ही यमी लगता है। रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ज़रूर ट्राई करें।